दस बड़ी बातें कौन कौन सी है इस इलेक्शन में वो हम आपको बता देते हैं। रुझानों में एनडीए को 330 से ज्यादा सीटें मिली है। पहली बात, रुझानों में यूपी में गठबंधन का जादू बिल्कुल नहीं चला है, यह भी समझ लीजिए। ये हमारी तीसरी इंपॉर्टेंट बात, गठबंधन को रुझानों में 30 से भी कम सीटें मिली है। और इसके साथ ये हमारी चौथी और इंपॉर्टेंट बात। और अब पांचवी बड़ी बात पर आते हैं। बहरहाल CONGRESS के लिए रुझानों में सबसे बड़ा झटका है, सबसे ज्यादा CONGRESS को झटका यहां से लगा है। यूपीए को रुझानों में 90 से ज्यादा सीटें मिली है। यूपीए को रुझानों में केवल 90 से ज्यादा। अमेठी में राहुल के सामने स्मृति ईरानी बार बार आगे निकल जा रही हैं, कड़ी टक्कर दे रही हैं। रुझानों में BJP ने 2014 का भी रिकॉर्ड तोड़ कर रख दिया है रुझानों में, और एनडीए भी 2014 से बहुत आगे निकल गई है। और दसवीं और अहम बात, सेंसेक्स में जबरदस्त उछाल है और ये 32 साल बाद ऐसा हो रहा है कि कोई पूर्ण बहुमत की सरकार सरकार जो है रिपीट कर रही है। और अब आपको सीधे लिए चलते हैं अपने इलेक्शन वॉर में, जहां पर हमारे तमाम लोग मौजूद हैं, हमारे एडिटर इन चीफ भी मौजूद हैं।
अगर अमेठी में RAHUL GANDHI हार जाते हैं, जैसा कि ट्रेंड आ रहा है, लगातार RAHUL GANDHI पिछड़ रहे हैं, तो ये मैं मानता हूं कि अब तक का ये सबसे बड़ा उलटफेर होगा। उत्तर प्रदेश की राजनीति को नए सिरे से परिभाषित CONGRESS को करना पड़ेगा।
कृपया ध्यान दें। आजमगढ़ से AKHILESH YADAV चौदह हजार वोट से आगे। आजमगढ़ से AKHILESH YADAV चौदह हजार वोट से आगे।
आजमगढ़ से AKHILESH YADAV चौदह हजार वोट से आगे हैं, लेकिन RAHUL GANDHI का पिछड़ना ये CONGRESS की राजनीति के लिए एक इस तरह का संकेत है कि CONGRESS को अपने गढ़ में हार का सामना करना पड़ा। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि लहर कैसी है। आपकी सहूलियत के लिए हम आपको आपके स्क्रीन के बाएं साइड पे अवध क्षेत्र में, पश्चिमी क्षेत्र में, पूर्वी क्षेत्र में अगर हम इसको बंटवारा करके भी दें आपको, किस क्षेत्र में पार्टी, किस पार्टी को क्या बहुमत मिल रहा है, किस पार्टी को कितनी सीट्स मिल रही हैं, ये भी हम आपको उत्तर प्रदेश की एक एक सीट का ब्यौरा दे रहे हैं। अस्सी में से चौवन सीटें BJP के पास जा रही हैं, एक सीट CONGRESS को रायबरेली की केवल, अमेठी पिछड़ रहे हैं वो, पच्चीस सीटें गठबंधन को। RAHUL GANDHI का पिछड़ना का एक बड़ा उलटफेर होगा सिद्धार्थ,
अब मुझे ऐसा लगता है कि मतगणना के कई राउंड अभी बाकी हैं। पिछली बार के चुनाव में भी ऐसा हुआ था कि RAHUL GANDHI काफ़ी देर तक पीछे थे और अंत में एक लाख वोट से करीब जीते थे।
तो यह आप अभी भी होपफुल हैं?
तो अब मुझे लगता है कि अंत तक, क्योंकि वहाँ भी कांटे का संघर्ष है और लोकसभा के चुनाव में तीन चार हज़ार पाँच हज़ार वोटों से आगे पीछे होना वो काफ़ी आसानी से कवर होता। लेकिन
हम्म।
ऐसा हुआ ही क्यों? एक ऐसी सीट पर जिस सीट पर बरसों बरस CONGRESS का शीर्ष नेतृत्व ही चुनाव लड़ता रहा है और चुनाव जीतता रहा है, तो ये CONGRESS के लिए वाकई में एक चिंता का विषय है। और तब जबकि उसके बगल में रायबरेली की सीट पे पहले मिनट से पोस्टल।